जय श्री राम भक्तों भक्तों स्वागत है आपका हमारा चैनल Dev Vaani में। भक्तों, आपको हमारी kathaye कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। भक्तों, हमारी कथाओं को लाइक अधिक से अधिक करें, इन्हें शेयर करें और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। भक्तों, आपसे एक गुजारिश है, हमें Instagram पर फॉलो करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा।
जय श्री राम भक्तों, सवालों की श्रृंखला में आप सबका स्वागत है। आज का प्रश्न है, हनुमान जी के माता पिता का क्या नाम है? अपने उत्तर वीडियो में कमेंट करके जरूर दें। चलिए आज के कथा श्रवण करते हैं। आज की कथा है एक नाई और उसकी पुत्री तथा बकरा पुत्र। आइए कथा श्रवण करें। एक गांव में एक नाई और नाइन दंपत्ति रहते थे। वे बहुत गरीब थे और भिक्षा मांगकर अपना जीवन यापन करते थे। नाइन गर्भवती थी। उसे एक दिन अमरूद खाने का शौक हुआ। वह अपने पति से बोली कि मुझे अमरूद का फल खाना है। तब उसके पति ने कहा कि मैं गांव में भिक्षा मांगने के लिए जा रहा हूँ, तुम भी मेरे साथ चलो। रास्ते में जो अमरूद का पेड़ है उसमें से तुम अमरूद तोड़कर खा लेना। मैं भिक्षाटन के लिए आगे चला जाऊंगा और वापस आकर फिर हम साथ अपने घर को वापस आ जाएंगे। दूसरे दिन ऐसा ही हुआ। नाइन नाई के साथ घर से निकली और रास्ते में पड़ने वाले अमरूद के पेड़ के नीचे रुक गई। नाई भिक्षाटन के लिए चला गया। उधर नाइन उस अमरूद के पेड़ पर चढ़ी और पका फल तोड़कर खाने लगी। जब वह उतर रही थी तो उसका पेट एक सूखी हुई डाल के टूटे हुए टुकड़े पर पड़ा और फट गया। वह नीचे गिर गई। उधर शाम को जब नाई भिक्षाटन कर वापस उस पेड़ के पास पहुंचा, वहां उसने देखा उसकी पत्नी पेड़ के नीचे मरी पड़ी थी। उसका पेट फटा हुआ था। पास ही में एक नवजात बच्ची और एक बकरी का नर मेमना था। नाई ने उस मेमने और लड़की को घर लाया और गांव वालों को बुलाकर अपनी पत्नी का क्रियाक्रम कर दिया। समय अनुसार बच्ची और मेमना बढ़ने लगे। मेमना जल्दी ही बकरा बन गया, किंतु बच्ची अभी छोटी ही थी। दोनों भाई बहन खेलते हुए बढ़ने लगे। गांव वालों ने नाई से कहा कि नाई, तुम इन बच्चों की देखरेख के लिए दूसरा विवाह कर लो। पहले तो नाई ने मना कर दिया। उसके बाद उसने कुछ सोच विचार के बाद दूसरी शादी कर ली। कुछ दिन बाद नाई की दूसरी पत्नी से भी एक लड़की पैदा हुई। अब तीनों साथ साथ बढ़ने लगे। नाई की दूसरी पत्नी के मन में अपने सौतेली बेटी और बकरे पर हमेशा क्रोध आता था। वह उनके प्रति बुरा व्यवहार करती थी। वह सौतेली बेटी को खाना नहीं देती और वह भूखी रहती थी। बकरा इधर उधर चारा चर लेता था। एक दिन वह लड़की अपने भाई बकरे को चराने के लिए जंगल की ओर गई। लड़की बहुत उदास थी। उसके भाई बकरे ने पूछा कि बहन, तुम क्यों उदास हो? उसके बहन ने कहा कि मुझे मेरी सौतेली माँ खाना नहीं देती। मैं कई दिनों से पेट भर खाना नहीं खाई हूँ। बकरे ने कहा कि बहन, तुम फिक्र मत करो, तुम मेरे सर पर मुक्के से वार करो और जो चाहती हो वह मांग लो। बच्ची हंसी मजाक में ही उसके सिर को मुक्के से मारकर बोली, लड्डू दे दो और बतासा दे दो। बकरे के मुंह से ढेर सारा लड्डू बतासा निकला। बच्ची उसे तृप्त होने तक खाई। इसी तरह दिन गुजरते गए। लड़की को जो भी खाने का मन होता वह बकरे के सिर में मुष्टिक प्रहार से पा जाती। घर में उसकी सौतेली माँ उसे खाने को नहीं देती थी, किंतु वह बकरे के सिर को मारकर रोज लड्डू, खीर पूड़ी, हलवा आदि खाती थी। ऐसा करते करते वह काफी मोटी ताजी हो गई। इधर उसकी सौतेली माँ की लड़की खाना कम होने के कारण पतली हो रही थी। सौतेली माँ विचारने लगी कि उसके जन्माई पुत्री बहुत कमजोर है और यह लड़की काफी हष्टपुष्ट है, जबकि मैं इसे खाना कम देती हूँ। उसने इसका कारण पता लगाने के लिए अपनी पुत्री से कहा कि तुम आज उसका पीछा करो, पता लगाओ कि यह क्या खाती है जिसके कारण वह काफी तंदुरुस्त है और तुम काफी दुर्बल हो। सौतेली माँ की पुत्री उस दिन लड़की और बकरे के पीछे लग गई। उसे पता चला कि दोनों एक पेड़ के नीचे रोज जाते हैं। दूसरे दिन उनके आने से पहले ही वह उस पेड़ के ऊपर चढ़ गई। लड़की और उसका भाई बकरा जैसे ही उस पेड़ के नीचे पहुंचे, लड़की ने उस बकरे के सर पर मुक्का मारा, कहा, हलवा पूड़ी। बकरे के मुंह से ताजा ताजा हलवा पूड़ी बरसने लगा। लड़की हलवा पूड़ी खाने लगी। पेड़ के ऊपर चढ़ी हुई लड़की उसके चले जाने के बाद नीचे उतरी और घर जाकर अपनी माँ को इस वाक्य को सुनाया। सौतेली पत्नी ने सोचा, इस बकरे को मार देने से लड़के को भोजन मिलने का आधार ही खत्म हो जाएगा और मैं उसे फिर से परेशान कर सकूंगी। उसने अपने पति से कहा कि इस बकरे की बलि देना बहुत आवश्यक है। पति ने कारण पूछा तो वह कुछ भी बहाना बना दी। पति जानता था कि बकरा उसका पुत्र है, वह उसको मारना नहीं चाहता था, किंतु त्रियाहट के कारण उसे विवश होकर उस बकरे की बलि देने के लिए हाँ करना पड़ा। दूसरे दिन बकरा और लड़की जंगल गए। लड़के ने बताया कि भाई, मेरी सौतेली माँ तुम्हारी बलि देना चाहती है। बकरा बोला, तुम चिंता ना करो बहन, बकरे का हश्र यही होता है। मेरी बलि लेने के बाद तुम मेरी हड्डियों को तालाब में फेंक देना, फिर मैं तुम्हारी भोजन की व्यवस्था लगातार करते रहूंगा। लड़की ने ऐसा ही किया। लड़की ने बकरे की बलि के बाद उसकी हड्डियों को तालाब में फेंक दिया। देखते ही देखते वह बगुला बन गया। वह बगुला तालाब में मछलियां निकाल निकाल कर उस लड़की को देने लगा। लड़की उस मछली को आग में भुनकर खाने लगी। इसी तरह रोज उसे मछली मिलने लगी और वह तंदुरुस्त रहने लगी। सौतेली माँ को फिर शंका हुई। उसने अपनी लड़की को पुनः बोला कि जाकर देखो ये लड़की रोज क्या खाती है। सौतेली माँ की लड़की तालाब के एक पेड़ पर चढ़ गई। उसकी सौतेली बहन जैसे ही तालाब के पास में पहुंची, अपने बकरे भाई का नाम लेकर आवाज दी।
एक बगुला उड़ते हुए आया और तालाब से मछलियां निकाल निकाल कर उस बच्चे को देने लगा, जिसे वह भून भून कर खाने लगी। पेट भर जाने पर वह वहां से चली गई। सौतेली माँ की बेटी पेड़ से नीचे उतरी और अपनी माँ को यह बात जाकर बताई। सौतेली माँ ने पुनः त्रिया चरित्र किया और उस बगले को मारने का आदेश दे दिया। दूसरे दिन लड़के ने बगुले को बताया कि भाई, तुम्हें आज मारने वाले हैं। तब उस बगुले ने कहा कि बहन, तुम फिक्र ना करो, मेरे मरने के बाद मेरी हड्डियों को तुम तालाब के पास में गाड़ देना। लड़की ने उसकी हड्डियां तालाब के पास में दबा आई। तालाब के पास में एक बड़ा आम का पेड़ उग गया। लड़की उस पेड़ के नीचे जाकर भाई से आम मांगती तो टप से बड़ा सा पका आम टपक पड़ता। लड़की फिर मोटी होने लगी। सौतेली माँ को फिर तकलीफ हुई। उसने नाई से जिद करके उस आम के पेड़ को कटवा दिया। आम ने कटने से पहले लड़की से कहा कि मेरे कुछ लकड़ियों को राजा के बाग में दबा देना। लड़की ने कहा, भाई, इसी तरह हर बार मेरी सौतेली माँ तुमको मरवाती रहेगी, इसका कोई स्थायी हल निकालो। आम ने लड़के के कान में कुछ जुगत बताई। लड़की के द्वारा आम की लकड़ियों को राजा के बाग में दबाने के कुछ दिन बाद वहां चौलाई उगाई। राजा के बाग की चौलाई को देखकर रानी को उसकी सब्जी खाने का मन हुआ। उस चौलाई को खाकर रानी गर्भवती हो गई। उसका एक पुत्र हुआ। कुछ दिनों बाद एक दिन बच्चा लगातार रोने लगा। किसी के भी चुप कराने से वह चुप नहीं हो रहा था। राजा रानी परेशान हो गए। उन्होंने कई वैद्यों को बुलवाया, सबने जांच की, परंतु कुछ न निकला। राजा ने पूरे प्रदेश में डुगडुगी पिटवा दी कि जो इस बच्चे को चुप करा देगा उसे उचित इनाम दिया जाएगा। लड़की को बगुले ने कान में बताया था कि मेरी हड्डी को राजा के बाग में दबाने पर उससे पैदा हुई चौलाई को रानी खाएगी तो वह गर्भवती हो जाएगी और उसका एक बच्चा होगा। कुछ दिनों बाद वह बच्चा रोएगा, वह बच्चा मैं ही रहूंगा। मैं तभी चुप होऊंगा जब तुम मुझे आकर चुप कराओगी। लड़की यह बात जानती थी। डुगडुगी से सूचना सुनने के बाद सारे देश के लोग आए। सभी ने उस बच्चे को चुप कराने का प्रयास किया, किंतु वह बच्चा किसी से चुप नहीं हुआ। तब वह लड़की राजमहल में गई और बच्चे से बोली, बकरे से बगुला भया, बगुले से आम, आम से चौलाई भया, चुप हो जा मेरे भाई, चुप हो जा मेरे भाई। इसे सुनने के बाद बच्चा खिलखिलाने लगा। राजा खुश हुआ। रानी ने कहा कि आज से तुम इस राज्य की राजकुमारी हो और यह तुम्हारा भाई है। इस प्रकार से लड़की अपने भाई के साथ सुख से रहने लगी। कुछ समय के बाद राजकुमार की शादी हुई। नगर में भंडारा खुला। देश भर के लोग आए और छक्कर भोजन किया। बारात धूमधाम से निकली। नाई के दरवाजे से बारात निकली तो लड़की ने देखा लोग मालपुआ खा रहे थे और नाऊ और नाइन पतरी चाट रहे थे। उनका भाग्य इस बार खूब रूठ गया था। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचारों और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।